आज हम बनाएंगे बहुत ही special मिठाई गेवर आज हम रबड़ी वाला गेवर बनाएंगे गेवर बनाना लगता है कि बहुत मुश्किल काम है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है गेवर बहुत आराम से बन जाएगा बस दो चार चोड़ी चोड़ी ट्रिक्स है जो आपको फॉलो करनी है और यह खाने में सबसे टेस्टी मिठाईों में से एक है और इसको बनाने में बहुत जारा इंग्रीडेंट्स की भी जुरुत नहीं है बस थोड़ी इसी मैनत लगीगे और एक गंटे में आपको गेवर तयार हो जाएंगे जो बजार से भी बढ़िया लगेंगे तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते है तो सबसे पहले हम गेवर का बैटर बनाएंगे उसके लिए चाहिए हमें एक मिक्सी का जार मिक्सी की जार में हम डालेंगे चार छोटे चमच देसी गी जो खाने वाले नॉन्मल चमच होते ह जार में बरके आपको चार छोटे चमच देसी घी लेना है घी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे चार से पांच आईस क्यूब्स बरफ डालने के बाद हम इसको 10 से 20 सेकन्ड के लिए मिक्सी में चला लेंगे घी बिल्कुल एकडम सफीर मक्षन जैसा हो चुका है अब हम दालेंगे एक कटोरी बरके एकदम ठंडा दूद और इसको 10 सेकेंड के लिए और मिक्सी में चला लेंगे तो हमारा जो घी है वो बिल्कुल ऐसा वाइट मक्षन जैसा हो जाना चाहिए अब हम इसमें मैदा एड करेंगे हमने पूरा एक कटोरी बरके मैदा लिया है मैदे को एक साथ एड निकरना है बस दो दो चमश डालते जाना है और इसको मिक्सी में चलाते रहना है तो अभी हमने इसमें दो चमश मैदा एड किया है और इसको 10-15 सेकेंड के लिए मिक्सी में अच्छे से चला लिया है तो अब हम इसमें दो चिमस मैदा और एड करेंगे, और इसको वापिस 10-15 सेकिंड के लिए मिक्सी न चलाएंगे, ऐसे थोड़ा-थोडा करके हमें मैदा डालते चैनाए, और इसको मिक्सी में चलाते रहना है ये प्रॉसेस हमें बार-बार करते जाना है, जब तक हमारा मैदा पूरा खतम नहीं हो जाए मैदा डालते डालते थोड़ा सा ये जो बैटर है वो हाड हो जाएगा इसलिए हम इसमें डालेंगे एकदम चिल्ड पानी के यूज करना है आप दूद भी चुलेंगे वो भी बिल्कुल चिल्ड चाहिए और पाने भी एकदम लिक्विड पानी जैसा इसको हम एक बावल में ट्रांस्वर कर लेंगे इसमें हम डालेंगे एक चमश नेम्बू का रस और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारा गेवर का बैटर बिल्कुल तयार है बैटर में जो में बात आपको ध्यान रखने है कि बैटर जब त कड़ाई में अच्छे से घी बाड़ लिए आप गी यह और लिकिसी में बना सकते हैं बस आपको इक बात का ध्यान रखने है कि घी यह और जो भी बनाए वह एकदम गरम होना चाहिए बहुत जादा गरम होना चाहिए तब इवर में अच्छी जा लिए आएगी तो हमारे ग जाग वापिस बैट जाएंगे हम एक चम्मच से थोड़ा सा बैटर और डालना है आपको बैटर को बिलकुल थोड़ा सा उपड़ ले जाके और एक तम पतली दाहर बनाके इसके कड़ाई के बीचू बीच डालना है और गैस की फ्लेम को पूरे टाइम हाई ही रखना है बलकि जो भी गैस की सबसे तेज वाली फ्लेम हो आपको उसी पर गैवर बनाना है तो ऐसे हम दीरे-दीरे करके लगबख चार से पांच चम्मच बैटर इसमें डाल देंगे जब तक पूरी कड़ाई कवर नहीं हो जाती गैवर से और एकदम बीचो बीच डाल देंगी ताकि हमार गैवर बिलकुल गोल बने जार से पांच चम्मच डालने के बाद गैवर का शेप आने लग जाएगा तो बीच में से थोड़ा सा इसमें होल करना है हमें और अब इसको मीडियम फ्लेम पे पक्षिन देना है अब गैस की फ्लेम को आप थोड़ा कम कर सकते हैं लगबख चार से 2-3 मिनट तक ऐसे ही रखना है तक कि सारा घी निकल जाए तो आपने देखा गेवर बनाना कितना आसान था ऐसे ही करके हम सारे गेवर बना लेंगे बस आपको एक ही बात का दियान रखना है कि बैटर एकदम ठंडा और कि एकदम गरम होना चाहिए तो हमने जो एक कटोरी मैदे से बैटर बना था उससे चार्ट से पांच की वर बन के तयार हो जाएंगे अब फटा-फट हम इसके लिए रबडी बना लेते हैं उसके लिए क करेंगे आधा गटोरी चीनी गेवर की रबडी इतनी मीठी नहीं होते इसलिए चीनी हम इसमें कम डालेंगे इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसमें डालेंगे आधा चमच इलाइची पाउडर और बहुत थोड़ा सा केसर आपकी रबडी वाला पूरा पार्ट इसकिप कर सकते हैं और गेवर को सिर्फ चासनी में भी खा सकते हैं वो वैसे भी बहुत डिलिशियस लगता है अब हम इसको लगबग 5-6 मिनट औ अब कर देंगे जैसे जैसे ठंडी होगी थोड़ी और गाड़ी हो जाएगी अब हम चासनी बनाएंगे उसके लिए कड़ाई में डालेंगे एक कटोरी चीनी और आधा कटोरी पानी और इसको हाइफ लेम पे उबलने देंगे गेवर के लिए हमें किसी तार की चासनी नहीं चाहिए बस हल्की चिपचिपच्पच्प चासनी चाहिए तो इसको दो ऐसे तीन मिनट तक हम उबाल लेएगे तो चासनी को बलते दो-तीन मिनट हो चुके हैं, अब हम इसको चेक कर लेंगे, इसमें लगबग आदा तार बन रहा है, यह हल्की चिप-चिपी चासनी है, तो अब चासनी तयार होगी, इसकी फ्रेम को बन कर देंगे, अब हम हमारे गेवर को प्रेपार करेंगे, तो हम एक प अब गेवर को एक हफ़ते तक रख सकते हैं, और उसके उपर गरम-गरम चासनी डाल के, कभी भी खा सकते हैं, तो हमने इस पर अच्छे से चारो तरफ चासनी डाल दीए, सिर्फ चासनी की गेवर भी बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन क्योंकि हमने रबडी बनेएगे, तो अब हम इसके उपर रबडी भी लगा देंगे, एकदम पतली लेल लगा देंगी, चारो तरफ गेवर के उपर, रबडी काफी थिक हो चुकी है, मैं इसको अच्छे से इसके उपर स्प्रेड कर देंगे, तो हमारा गेवर रबडी वाला गेवर तयार है, गेवर बनाना बहुत आसान काम है, कोई भी बहुत आराम से इसको बना सकता है, बस छोटी मोटी ट्रिक्स को फॉलो करना है, और आपका गेवर भी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, और बजार से भी जादा अच्छा बनेगा, इसके उपर हम डालेंगे थोड़े से ड्राइफ रूट्स, तो हमारा हलवायो जासा रबड़ी वाला गेवर बिल्कुल तयार है, अगर आपको यह रैसेपी पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और एक बार गेवर की रैसेपी ज़रूर ट्राइ करें, आपको यह बहुत पसंद आईगी, बल